नमस्कार स्वागत हैं आपका प्राइम टीवी पर श्वेता के साथ पे आप देख रहे हैं प्रोग्राम हेल्थ मंत्रा जिसमें हर बार हम एक नया टॉपिक लेकर हाजर होते हैं ऐसी ही आज हमारा टॉपिक है जीका वाइरस जी हां हम आपको बताना चाहेंगे जैसे कोविड-19 के बाद आज जीका वाइरस ने बहुत तहलका मचा रहा है और उसी के लिए आज हम डिसकस करने वाले हैं डॉक्टर की फिजीशन है बलरामपूर हॉस्पिटल से तो आई जानते हैं जीका वाइरस के बारे में डॉक्टर विश्णुकुमार से तो सर आपका हमारे हेल्फ मंतरा शो में बहुत बात स्वाइब हैं सर हम लोग हमेशा एक हेल्फ मंतरा में एक ऐसा टॉपिक लेते हैं जिस पे ल जीका वैरस बारे में तो शबसे पहले आप हमीजीका वाइरस के बारे में बताए कि जीका वाइरस होता क्या है उसके बाद फिर 1948 में इस वाइरस को जह है एडीज मॉस्क्यूटो वो मच्छर जिसके द्वारा डेंगी चिकन गिनियां आधी बीमारियां फैलती हैं यही वाइरस जीका वाइरस के फैलने में भी सायोग करता है उसे डॉक्टर हम इनके लक्षरों पर बात करते हैं क्या लक्षर्ण होते हैं जीका वाइरस के जीका वाइरस में जो पेशेंट को बुखार का आनों चरी में दाने निकलना सरदार्द बदन दर्द आँखों के पीछे औरदोना जैसे कि लक्षान हमारे देंगु और चिकन गिनया में बुखार में रहते ह 23 जिका वारेस में भी िरे refugees करे। सामाने तोर से clinically ये differentiate करना थोड़ा कठीन होगा कि जीका वाइरस और डेंगू को हम ऐसे मरीजों में पहले डेंगू की जाँच कराते हैं और अगर डेंगू की जाँच निगेटिव आ रही है और symptoms इस तरह के हैं कि बुखार आ रहा है, सरीर में दाने पड़े हैं, तो फिर हम इसकी जीका वाइरस के लिए जाँच कराते हैं, तभी इसकी पूस्टी हो पाती है, क्लिनिकल ये थोड़ा सा ये मुस्किल होता है कि हम क्लिनिकल ग्राउंड पर क्योंकि ये सारी जो symptoms किसी अन्य बुखार में भी मिलते हैं, इसलिए इसको केवल क्लिनिकल ग्राउ इसमें मुखिता रूप से की जाती हैं? बहुत ही specific नहीं है क्योंकि ये दूसरे जो बुखार हैं उसमें भी अगर वो infection हुआ तो positive आ जाती है तो इसके लिए specific test जो होते हैं वो हम real time PCR, RT-PCR या RT-PCR जिसमें blood में या urine में इसकी जाच कराई जाती है जिसके इसकी पुष्टी हो पाती है आपने मच्छरों को बताया क्या कोई और कार्णों की जीका वायरस मच्छनों से तो पहलता है इसके साथ साथ अगर कोई संक्रमित ब्येकती है संक्रमित महीला या पुरुस है तो उसके partner को भी sexual contact से भी जो है उसको जो है संक्रमित हो सकता उसके partner को आपने अभी जीका वायरस फैलने का एक sexual आपने रीजन बताया अगर हम उस पार्टनर के से पास में है जैसे कोविट जैसी अगर हम बिमारी पे अगर कमपेर करें जैसे कोविट जैसी बिमारी अगर हम किसी परसन को टच कर लेते हैं तो कोविट फैल जाता है तो क्या उस तर हम बेघंदीर के टच होने से यह पास बैठने से जीका वायरस नहीं फैलता है जैसा एड्स में देखा जाता है ने एड्स में इस तरह की चीज़ें मतलब कॉंटक्ट से नहीं होता है यह जो है इस जो होता है उसमें आतो sexual contact हो या बलड वह केवल बॉड़ी के टेस्च करने से इसका संकरमड नहीं मतलब वही कि आप जैसे जो आपने जो कारण बताया है तो वही सेम सेम्टम अधिकतर से कारण फैलने का उसमें एज में भी देखा जाता है जी अच्छा डॉक्टर यह बताए क्या जीका वाइरस के भी प्रकार होते हैं कितने टाइब का होता है जीका वाइरस की दो वाराइटीज हैं दो वनसावली हैं एक अफ्रीकन और एसियन वनसावली यह दो टाइप की होते हैं जीका वाइरस अफेक्ट कर सकता है जैसे निरॉल्जिकल प्राब्लम कुछ जो वाराइटीज होती है गंबीर तोर में जो हमारा नियूरो सिस्टम होता है उसको इन्वालव करता है जिसमें एक सिंड्रों होता है जिसको हम गुलियान बारी सिंड्रों बोलते हैं या फिर गार्वती महिलां हैं अगर उन कंप ही लिलुके। आपने आप बिना किसी इलाज के अगर कुछ इलाज की जरुरत होती है तो बखार के लिए हम परस्टमाल गोली का अप्रियों कर सकते हैं बाकी इसके लिए कोई स्पेसिफिक इलाज की जरुत नहीं होती और अपने आप इसीए ठीक हो जाता है इसा काई बार होता है कि लोग ज़र्ज नहीं कर पाते हैं कि हम किस टाइम पे को को दिखा लेना चाहिएं डिवेडाल और सरीर में दाने है और सरदार्द हो रहा हैा इस तरह की विमारियों होते है तो अगर ऐसे लक्षन थो ड långकू को कंसर्ण करना चाहिए तो क्या कुछ और विमारियां भी इससे क्रिएिट हो सकती है का वाइरस में जो दो बहुत ही रेर वास्टीज होती है जिसमें जो है ये हमारे neurological system को affect करता है जिसमें एक तरह का लकवा हो जाता है सरीर और हाथ पैरों की ताकट चली जाती है जो कि एक गंभीर variety है अगर ऐसा कुछ होता है तो इसके लिए हमें तुरत neuro physician को दिखाना चाहिए या फिर महिलाओं में गर्वती महिलाओं में जीका वारेस का अगर संकर्मन होता है तो ये जो है जीका वारेस का संकर्मन उसमें पल रहे बच्चे को प्रभावित कर सकता है तो इसके लिए समय समय पर हमें शिकिस्तक को दिखाना चाहिए उसका ultrasound कराना चाहिए कि कोई congenital malformation तो नहीं हो रहा है जिससे कि हम उसको समय से उसका उप्षार कर सकते हैं अगर जीका virus से ग्रसित है अगर कोई pregnant lady तो उसके होने वाले बच्चे पर असर पड़ता है जो सामाने जो वैसे जो सिरका साइज होता है उससे छोटे सिरके बच्चे पैदा होते हैं उनका brain का दिमाग का विकास भी कम हो जाता है या उनके joints में stiffness हो जाती है उनके man species में अकड़न हो जाती है इनके दिमाग को अगर देखा जाया है बाद में तो इनमें calcium का deposition हो जाता है तो इस तरह के चीज़ें जो है जो जिन संक्रमित महिलाएं जो जीका वाइरस से होती है उनमें इस चीज़ें पाई जाती है जिसको हम microcephaly बोलते है अच्छा डॉक्टर ये है कि किस age group में ये जादा प्रभावित करता है कि इस age group को जादा effect करता है ये zika virus जीका वाइरस किसी भी age group को प्रभावित कर सकता है लेकिन ये पाया गया है कि इसका जो संक्रमर 20-50 वर्स के उमर के लोगों में जादा पाया जाता है और महिलाएं इसके infection के लिए ज़्यादा प्रून है जो ब्राजील में 2015 में जो आउट ब्रेक हुआ था उसमें यह पाया आगया कि महिलाएं इस जीका वारिस के infection से ज़्यादा संक्रमित हुई थी अगर हम इसको किस तरीके से अगर हम डेंगू से जो से compare करते हैं तो किस तरीके से अलग है यह डेंगू से डेंगू में उसकी varieties होती डेंगू भी clinical अगर लक्षण देखे जाए तो डेंगू में भी बुखार का आना वैसेज होना और सरदात का होना जॉइंट स्पेन होना यह सारी चीजें होती यही तरह के लक्षण इसमें होते हैं लेकिन यह डेंगू की कुछ वराइटी जो होती हैं जिससे डेंगू सॉक सिंड्रोम या डेंगू हमरेजिक फीवर तो इस तरह का इसमें नहीं होता है इसके जो अगर रेर केसेज में जीका वाइरस में जो सबसे ज की डिएंगु की बात करते हैं, जीघव्रियस की बात बात करते हैं जो कट मच्छ तरीके से जच किया जाता है कि डेंगू का मच्छर दिन में काट रहा है और जी का वारिस का दिन और रात दोनों में काट रहा है। डेंगू का जो मच्छर होता है वही जीका वायरस को भी फैलाता है जो एडीज मास्क्यूटू होता है इस यह अधिकांस्ता प्रफरेबली जो है यह दिन में काटता है लेकिन अधिकांस्ता प्रफरेबली जो है यह दिन में काटता है लेकिन प्रफरेंसली जो है यह मच्छर ध्यान रखना चाहिए जैसा कि हम जानते हैं कि यह एक वाइरस के दौरा बीमारी होती तो इसका कोई जैगा रहना चाहिए जिससे उसको मास्किटो बाइट नहीं कि जो मच्छर अगर कोई भी सामाने जो मेच्छर हैं उसको जो काटेंगे तो उसका संकरमर मच्छर के अंदर जाएगा और फिर दूसरे बेक्ति को प्रेशानी होती तो सबसे ज्यादा है कि हमें लिक्विट्स ज लेने चाहिए पूरा आराम करना चाहिए और अगर बुखार की बुखार रहता या बदंदार दोरा तो सबसे सुरचित दवा जो है परस्टमाल का सेवन करना चाहिए ऐस्प्रिन जैसी दवाएं जो कि जिन से ब्लीडिंग प्रॉल्म हो सकती है इस तरह की दवाएं नहीं चाहिए नहीं प्रयोप करना चाहिए gamjas आपने जैसे अभी बोला कि यी जिन दवाईयों गारे में आपने डिफाइन किया है कि आस प्रिंट जैसी दवायां नहीं लेनी इस दोरान क्योंकि इससे bleeding की समस्या हो जाती है तो उस दोरान जैसे Zika virus का patient किसी high blood pressure या heart की बिमारी या kidney की बिमारी से ग्रसित है तो उसको तो कोई ना कोई दवा लेनी ही जरूरी है क्योंकि उसके बगार उसका काम नहीं चलता बाकी अगर हम इसके इलाज पर बात करते हैं तो क्या है इसका इलाज जीका virus का इलाज जो सामाने तोर से अधिकांसा जो मरीज होते हैं जिसमें सामाने तोर से बुखार रैसेस सरदर्द, बदंदर्द, ज्वाइन पेन इनका simple इलाज है कि इसके लिए हमें parastamal गोली का प्रियोग करना चाहिए और हमें तरल पदार्स जादा लेने चाहिए और पूरी तरह से आराम करना चाहिए और जीका वाइरस सामाने तोर से एक हफते के अंदर इसके जो ग्रसित मरीज है वो ठीक हो जाता है कुछ जो रेर वराइटी जिसमें की जैसे गर्वती महिलाओं में और जो निरॉल्जिकल प्राब्लम जिन में होती है जिसमें जीवी सिंड्रोम अगरा तो ये कुछ ऐसे होते हैं जिसके लिए विश्यशग को तुरत दिखाना चाहिए जैसे डॉक्टर ये जैसे आपने जो भी पैरसिटा मोल और ये एक ऐसी एक आम दवा है जो लोग जैसे ही बुखार होता है या कोई जो सिंटम्स आपने बताये हैं वो नजर आते ही कि साथी तो वो खुद से ये दवाइयां लेने लगते हैं तो क्या ये सही है कि हम डॉक्टर की सला मश्वरा के बगार वो दवाइयां ले लें या डॉक्टर की सला पर ही ये दवाइयां लें तो कोई भी दवा जो है डाक्टर की सलाग से लें लेकिन परस्टमाल इती सेफ दवा है कि यूजिली इससे कोई नुक्षान नहीं होता अगर वो प्रॉपर डोस में ली जाए लेकिन मैं फिर भी सलाग यही दूँगा कि आप कोई भी अगर दवा ले रहे हैं तो अपने चिक वारे से जान जाने का खत्रा भी बना रहता है मैं जान जाने का खत्रा भी बना रहता है कुछ वराइटी जो जैसे मैंने बताया कि जो निरॉल्जिकल प्राव्लम जीवी सिंड्रोम जिसमें लकवा हो जाता है या फिर जो गर्वती माताओं में इसमें जो है एबार्शन, मिस्कैरिज या फिर प्री टर्म या इस्टिल बर्थ या जो बच्चा पैदा हो रहा है उसमें जो जन्वजात जो खराबी है जिसमें सिर्थ का छोटा होना या दिमाग का कमजोर हो जाना जोइन्स की स्टेफनेस मसेल की स्टेफनेस इस तरिक परिशानियां हो सकते हैं जीका वाइरस जो ठीक हो चुके हैं पेशन उनको दुबारा से जीका वाइरस जैसी बिमारी नहीं होती है हाँ अधिकांस्ता यह पाया गया है भी जी चीजें की जो है अगर एक बार इंफेक्शन हो जाता है तो इसमें लंबे समय तक इम्मिनिटी बाड़ी में आ जाती है और दोबारा इंफेक्शन होने के चांसे नहीं रहे आखिर में हम चाहेंगे कि आप हमारे प्राइम टिवी की वियोज को एक मैसेज दें जीका वाइरस के वारे मैं यही कहूंगा कि इससे घबडाने की जुरुत नहीं है क्योंकि अधिकांस्ता केसे में इसमें माइल सिम्टम्स होते हैं जो की रेस्ट, तरल पदार्थ और सिम्पिल परस्टमाल टैबलेट देने से ठीक हो जाते हैं और चुकि इसका कोई अभी तक इलाज नहीं बना है तो प्रवेंशन के लिए हमें मच्छरों से अपने को बचाएं उसके लिए हम अपने घर के चारोतर पानी नहीं भरने दें, कोई खुला बरतन है, उसमें पानी नहीं रहने गंबले हैं, जैसे टंकी है, उसको ढखकर रखें, पूरी आस्तिन के कपड़े पहने और मच्छर दानी का प्रियोक करें, घरों में खिड़कियां बंद रखें, जाली लगवाएं, जिससे कि हम मच्छर से बच सकें, और मच्छर से गर बच जाएंगे तो इतनी भी वेक्टर बाउंड डिजियों हैं, जीका, डेंगी, चिकेन गुनिया, इन सबसे हम अपने को बचा सकते हैं, जै बहुत बहुत धन्यवाद हमारे प्राइम टीवी के शो हेल्फ परंथरा में अपना समय देने के लिए झाल